Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप सभी के साथ Share करने वाली हूँ कि आप किसी भी पार्टी में जा रहे हो, किसी भी फ़ंक्शन में जा रहे हो साड़ी पहन करके, तो आप पार्टी में कैसा makeup कर सकते हो। सिंपल सा मेकअप लुक, ज़्यादा हैवी बिल्कुल भी नहीं, सिंपल मेकअप लुक और आप काफ़ी ज़्यादा प्रीटी लग सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपने लुक को क्रिएट करें बिल्कुल मेरी तरह, और कोई भी आपको ये नहीं बोलेगा कि आप अच्छे नहीं लग रहे हो। आप जैसे जैसे मैं कर रही हूँ वैसे आप भी करो। जो लोग सीखना चाहते हैं makeup, वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं हूँ makeup Artist अर्चना सागर और आज मैंने पहना हुआ है ऑरेंज कलर की साड़ी और गोल्डन कलर का बैंगल्स है, गोल्डन कलर का इयरिंग्स है और आज का लुक मैं क्रिएट करने वाली हूँ साड़ी के साथ। मैं शुरू से दिखाऊंगी कि मैं आज अपने फेस पर क्या-क्या लगाने वाली हूँ, कैसे अपना makeup करें, और स्टार्टिंग से आप लोग देखना और मैंने आज का लुक कैसे क्रिएट किया है। जिन लोगों को makeup नहीं आता करने, वो लोग देख करके भी सीख सकते हैं makeup करना। Makeup करना भी एक कला है जो हर किसी के बस की बात नहीं है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको makeup करना बिल्कुल भी नहीं आता और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग बिल्कुल एक्सपर्ट हैं makeup करने में। मेरा आज का मेकअप लुक कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का। और जो लोग नए होंगे मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं हम। आज मैं लगाने वाली हूँ फिटमी का फाउंडेशन, जिसका प्राइस है three hundred rupees, Maybelline New York Fit Me. और इसका शेड बिल्कुल मेरे फेस से मैच कर रहा है, आप लोग देख सकते हैं। कोई सा भी फाउंडेशन आप लगा रहे हो, जो भी सेट लगा रहे हो, अपने फेस पे साइड में आप थोड़ा सा लगा कर देख लो कि आपके फेस से मैच कर रहा है नहीं। उसके बाद अपने फेस पे आप अप्लाई करो। और जब भी आप फेस पे फाउंडेशन या कुछ भी चीज़ लगा रहे हो, कोई भी नॉर्मल सा क्रीम भी लगा रहे हो, तो सबसे पहले आप स्किन में मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाएं। मैंने मॉइस्चराइज़र क्रीम लगा लिया था। उसके बाद मैं लगा रही हूँ फिटमी का फाउंडेशन। ये मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा था। ये छोटा सा पीस है, नहीं तो इसका बड़ा वाला महंगा आता है। और ये मेड इन चाइना है, लेकिन इसका ग्लो बहुत ही अच्छा आता है। बिल्कुल मेरे फेस से मैच कर गया इसका शेड, जो मेरे फेस का कलर है वही इसका शेड का कलर भी है। बहुत कोई को नहीं मिलता है, तो जिन लोगों को फाउंडेशन का जो शेड है उसका कलर नहीं मिलता है, तो आप बस एक शेड लाइट लेना और उसको लगाना अपने फेस पे।
ज़्यादा डार्क शेड लगाओगे तो आपका फेस डार्क हो जाएगा और ज़्यादा लाइट लगा लोगे तो ज़्यादा ही फेयर हो जाएगा, जो कि अच्छा नहीं लगेगा, बहुत जैसा लगेगा। तो इसलिए एक शेड लाइट लगाना या फिर जो मैच करता है आपके फेस से। जैसे कि मेरा जो फाउंडेशन था वो बिल्कुल मेरे फेस से मैच कर रहा था। और जब मैंने फाउंडेशन लगा लिया उसके बाद मैं लगा रही हूँ पाउडर। आप कोई सा भी पाउडर लगा सकते हो। मैं लैक्मे का पाउडर लगा रही हूँ, Lakme rose powder with sunscreen है। और जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट लगाते हो, अपने फेस पे अप्लाई करते हो, तो सबसे पहले अपने हाथों पे वेस्ट प्रोडक्ट निकाल लेना चाहिए, उसके बाद लगाना चाहिए। और फाउंडेशन लगाने के बाद मैंने पाउडर लगाया, उसके बाद मैं कर रही हूँ लिप लाइनर, क्योंकि सिर्फ लिपस्टिक लगाने से भी पूरे फेस का जो लुक है ना वो बिल्कुल चेंज हो जाता है सिर्फ लिपस्टिक लगाने से। मेरा लिप्स काफ़ी छोटा है। जिन लोगों को लिपस्टिक लगाना नहीं आता या फिर जो एकदम परफेक्ट लगाना चाहते हैं वो लोग सबसे पहले लिप लाइनर की हेल्प से लाइन कर ले आउटलाइन, उसके बाद फिर लिप लिपस्टिक को फिल करना चाहिए। इससे क्या होता है ना कि आप जब भी लिपस्टिक लगाते हो तो लिप लाइनर के बाहर लिपस्टिक नहीं आएगा और आपका शेप भी बहुत ही अच्छा लगेगा। यदि आप एक बार में परफेक्ट लिपस्टिक लगा लेते हो तो आपको लिप लाइनर लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप यदि लिपस्टिक लगाने में गड़बड़ी करते हैं तो आपको सबसे पहले लिप लाइनर लगाना है, उसके बाद आप लिपस्टिक लगाएं। और मैंने रेड कलर का लिपस्टिक लगाया है क्योंकि मेरी साड़ी में भी रेड कलर है, ऑरेंज कलर का साड़ी है उसमें रेड कलर है, इसलिए मैंने लिपस्टिक लगाया रेड कलर का। और अभी मैं कंटोर कर रही हूँ। इससे क्या होता है कि आप अपने फेस को एक शेप देते हैं। बिना कंटोर किए यदि आप सिर्फ फाउंडेशन लगाओगे तो बिल्कुल फेस वाइट वाइट लगता है, जैसे कि फेस पे कुछ रखा हुआ है वैसा नहीं लगना चाहिए। कंटोर करना चाहिए, ब्लश करना चाहिए, इससे आपका पूरा फेस शेप में लगेगा। मैं नोज़ को कंटोर कर रही हूँ। जिन लोगों की नाक चौड़ी होती है या फिर बड़ी होती है, उठा हुआ होता है ज़्यादा, तो आप लोग अपने नोज़ को शेप में लाने के लिए कंटोर करते हैं। या फिर जिन लोगों का चिक्स काफ़ी बड़ा है तो उन लोग भी कंटोर करते हैं।
जिन लोगों का नेक बड़ा होता है, नेक को पतला करने के लिए भी कंटूर किया जाता है, पर मेरा नेक तो पतला ऑलरेडी है और मेरा नोज़ भी पतला ही है, मतलब शेप में है, मेरा सारा कुछ शेप में ही है ऑलरेडी, फिर भी मैं करती हूँ। ब्लश लगाने के बाद फिर हाइलाइटर लगाना है ग्लो लाने के लिए। और मैं जैसा सिंपल सा पार्टी मेकअप लुक कर रही हूँ फ्रेंड्स, ऐसा आप नॉर्मल पार्टी फंक्शन में भी जाओगे नाइट में तो बहुत ही अच्छा लगेगा। लगेगा भी नहीं कि आपने कुछ ज़्यादा हैवी किया हुआ है, ज़्यादा आपने कुछ कर लिया मेकअप, वैसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा, बल्कि लोग आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। हाइलाइटर लगाने के बाद मैं यहाँ पे कर रही हूँ आईब्रो फील। मैं अपने आईब्रो को शेप देने वाली हूँ। मेरा एक आईब्रो देखिए और एक आईब्रो पहले से देखिए। आप आईब्रो पेंसिल की हेल्प से भी अपने आईब्रो को शेप दे सकते हैं, पर मेरे पास सारा सामान भरा पड़ा है मेकअप का, तो इसलिए मैं अपना मेकअप का जो भी प्रोडक्ट है उसी से मैं मेकअप कर रही हूँ। मेरे वैनिटी में बहुत सारे मेकअप प्रोडक्ट्स हैं। अभी मैं कर रही हूँ अपना आई मेकअप। सबसे पहले करना है हमें क्रीज लाइन बनाना है आई बॉल के जस्ट ऊपर से। और आज मैं ब्राउन कलर से आई मेकअप करने वाली हूँ। ब्राउन ब्राउन कलर का मैं आई शेडो लगाने वाली हूँ आज। जो लोग मेकअप सीखना चाहते हैं वो लोग मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आपको कैसी वीडियोस चाहिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आप सभी के लिए वैसी वीडियो बना सकूँ जैसा आप चाहते हैं। मेकअप से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड या फिर स्किन से रिलेटेड मैं सारे वीडियोस आप सभी के साथ शेयर करूँगी इस चैनल पर।
ये है लैक्मे का काजल, आइकॉनिक काजल, जो मैंने 200 में लोकल मार्केट से ख़रीदा था। और मैं कोलोसोल का काजल लगाती हूँ, लैक्मे का काजल लगाती हूँ, ये दोनों काजल मैं लगाती हूँ। इसका कलर बहुत ही अच्छा है और जल्दी छूटता नहीं है, ट्वेंटी फोर आवर्स, ये तो सभी को पता होगा। अभी मैं जेल जो काजल था उससे मैं आईलाइनर लगा रही हूँ, जो जेल बेस है आप देख सकते हैं, वो कंटूर वाला पैलेट में ही दिया हुआ था जेल वाला काजल, उससे मैं आईलाइनर लगा रही हूँ। आप जब आईलाइनर लगा रहे हैं तो आईलाइनर जो आपने लगाया है उसको एंड में आप आई शेडो के साथ भी मर्ज कर सकते हैं, उससे और भी न्यू लुक आपको मिलेगा। और वो सिर्फ जेल वाला जो काजल है ना उसी से मिलेगा। मेरा मेकअप लुक क्रिएट हो चुका है फ्रेंड्स, और अभी मैं अपने बालों को कॉम्ब कर ले रही हूँ। मैं कोई सा भी हेयर स्टाइल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे खुले बाल ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वैसे आप कोई सा भी हेयर स्टाइल करोगे, आप अपने बालों को पूरा कर्ल कर लोगे तो वो भी काफ़ी अच्छा लगेगा। मैं जहाँ पे रहती हूँ वहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, यहाँ मैं लाइट लगाती हूँ, इसलिए मैं अपने बालों को कर्ल नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि यदि मैं बालों को कर्ल करती तो उसके लिए लाइट को फिर निकालना पड़ता। अभी मैंने इयरिंग से सब, बैंगल से सब कुछ भी नहीं पहना हुआ है। ये मैंने एक बालों को कर्ल किया था, मुझे काफ़ी पसंद आ रहा था ये। आज का मेकअप लुक आप सभी को कैसा लगा फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत सारा थैंक यू. मेरा सपोर्ट करिए फ्रेंड्स, मेरा न्यू चैनल है। बाय बाय, टेक केयर, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।